एसआरएच ने बनाई प्लेऑफ्स में जगह, आरसीबी और सीएसके के बीच होगा वर्चुअल क्वार्टर फाइनल। नमस्कार, मेरा नाम है प्रियांशु नवानी और आप देख रहे हैं Sports Yaari. देखिए, सभी लोग इंतजार कर रहे हैं VIRAT KOHLI versus M S Dhoni की राइवलरी का, और साथ ही में 18 तारीख का, क्योंकि उस दिन आप सभी को पता है कि आरसीबी और सीएसके के बीच ये घमासान युद्ध होने वाला है। लेकिन ये कोई आम मैच नहीं है, क्योंकि नॉकआउट पंच कौन किसको देगा ये होने वाली है बड़ी बात। लेकिन सीएसके के लिए QUALIFICATION क्या है कि सीएसके को बस मैच जीतना है, और अगर सीएसके वहां पे अगर मैच नहीं जीत पाता तो उनके लिए QUALIFICATION फंस जाएगी। बट अगर बात करें आरसीबी की तो उनके लिए QUALIFICATION चांसेस और ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि आरसीबी के QUALIFICATION चांसेस अगर हम आपको बताएं तो ऑलमोस्ट 39 से 40% चांसेस हैं कि वो क्वालिफाई करेंगे। वहीं सीएसके के चांसेस क्वालिफाई करने के बहुत ही ज़्यादा है। अब इसका कारण सिर्फ एक है, क्योंकि आरसीबी को मैच सिर्फ जीतना ही नहीं है, उनके लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग SCENARIO भी है। अगर आपको वो SCENARIO बताएं तो ज़रा ध्यान से सुनिएगा। अगर आरसीबी उस दिन चेस कर रहा होगा तो उन्हें जो भी टारगेट मिलता है उन्हें 18.1 ओवर में चेस करना पड़ेगा। पहला पॉइंट तो ये है। लेकिन अगर आरसीबी उस दिन डिफेंड कर रहा होगा तो उन्हें कम से कम 18 रनों के मार्जिन से जीतना पड़ेगा, जिसके बाद वो सीएसके की नेट रन रेट से अपनी नेट रन रेट ऊपर कर पाएंगे। मतलब यही है कि आरसीबी को सिर्फ मैच नहीं जीतना है, ये सारी की सारी जो आपके SCENARIO बन रहे हैं ना, इनमें से एक को पूरा करना ही पड़ेगा, वरना आपका QUALIFICATION फंस जाएगा, आप पीछे रह जाओगे और सीएसके क्वालिफाई कर जाएगी। बट सबसे बड़ी बात यह है कि तीन स्पॉट ऑलरेडी फाइनलाइज, फाइनलाइज हो चुके हैं प्लेऑफ्स के लिए। बात करें वहां पे केकेआर की, राजस्थान रॉयल्स की, और सनराइजर्स हैदराबाद भी अब क्वालिफाई कर चुकी है। जैसा कि आप सभी को पता है कि एसआरएच और गुजरात टाइटंस के बीच जो मैच खेला जाने वाला था वो बारिश की वजह से धुल गया और एक एक पॉइंट बांट दिए गए। गुजरात टाइटंस तो ऑलरेडी एलिमिनेटेड है, लेकिन एसआरएच इस बारिश के साथ ही 15 पॉइंट्स पे पहुंच गई और अब वो भी क्वालिफाई कर चुके हैं, उनके नाम के आगे क्यों लग चुका है। मतलब अब सिर्फ एक स्पॉट बचा है और लड़ने वाली दो टीम्स चेन्नई सुपर किंग्स और आरसीबी। लेकिन अब आपको बता रहे थे कि भाई आरसीबी और सीएसके के इस मैच में 18 तारीख को बारिश के भी बहुत सारे अनुमान लगाए जा रहे हैं, है ना जी। यही तो सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि सीएसके के लिए तो क्या है, अगर उस दिन रिजल्ट नहीं भी आता है तो सीएसके प्लेऑफ्स में आसानी से पहुंच जाएगी, लेकिन आरसीबी के लिए मामला फंस सकता है, बहुत सारे चांसेस हैं। क्योंकि अगर वहां पे उस दिन बारिश होती है, सबसे पहले तो आपको बारिश के चांसेस बता रहे थे, क्योंकि बारिश के चांसेस आपको बताएं तो उस दिन लगभग दिखाया जा रहा है वेदर प्रेडिक्टर के थ्रू कि भाई 80% चांसेस हैं कि आपकी बारिश होगी ही होगी। और बारिश अगर मैच में खलल डालती है, जिस वजह से मैच नहीं हो पाता, वो तो खैर आरसीबी के अगेंस्ट ही जाएगा, लेकिन अगर वहां पे ओवर्स थोड़े घटते हैं तो उसमें भी आरसीबी का नुकसान ही है। अगर आप सोचिए कि कम से कम आरसीबी का 5 ओवर का मैच हो जाता है, कि 5 ओवर का मैच हो पाता है तब तक बारिश रुक जाती है, तो उसमें आरसीबी का ही नुकसान है, क्योंकि नेट रन रेट तो बढ़ नहीं पाएगी, नेट रन रेट तो वो मैच नहीं कर पाएगी, क्योंकि आपको सीएसके की नेट रन रेट को सरपास करना पड़ेगा।
अब ओवर्स घटेंगे तो आपके लिए QUALIFICATION चांसेस कम होंगे, जिसमें आप नेट रन रेट को मैच कर पाएंगे सीएसके की, उनसे ऊपर जा पाएंगे या नहीं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन आपके हिसाब से आरसीबी और सीएसके में से कौन बाजी मारेगा, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। पर अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।